वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमें जीवित रहने के लिए हमारे हृदय का निरंतर धड़कना ज़रूरी है और हृदय एक ऐसा अमेजिंग ऑर्गन है, जब बच्चा माँ के पेट में पलता है तो सबसे पहले जो अंग काम करना शुरू करता है वो heart होता है और मृत्यु के समय सबसे लास्ट में जिसका फंक्शन एंड होता है वो heart होता है। तो इतनी ज़रूरी है हमारी heart की धड़कन। तो हम आज इस पे बात करेंगे कि heart की धड़कन की एबनॉर्मलिटी, जिनको हम एरिथमिया कहते हैं, धड़कन जब हमारी इरेगुलर अनियमित हो जाती है उसको हम एरिथमिया कहते हैं। तो उससे हमें चक्कर आना, बेहोशी आना से लेकर के अचानक मृत्यु, कार्डियक अरेस्ट होकर के हो सकती है। ये इतना इम्पोर्टेंट है। तो कैसे जानें कि आपकी हार्ट बीट ठीक चल रही है या नहीं चल रही है? सबसे पहले तो ऐसे लक्षण जिनसे हमें पता लगे कि हमें एबनॉर्मलिटी heart की, हार्ट बीट की हो सकती है। पैल्पिटेशन, जैसे हमारा heart धड़क रहा है लेकिन हमें उसका पता नहीं लगता वो कि वो धड़क रहा है। अगर आपको अपने heart के धड़कने का एहसास हो रहा है, जिसको हम पैल्पिटेशन बोलते हैं, वो एक गंभीर समस्या हो सकती है। सेकंड, अगर आपको चलते हुए या बैठे-बैठे चक्कर आते हैं, आंखों के आगे अंधेरा आता है, इस तरह की अगर तकलीफ़ होती है तो हार्ट बीट से रिलेटेड हो सकती है। अगर आपको अचानक बिना किसी कारण के बेहोशी का दौरा पड़ता है तो वो एरिथमिया यानी कि heart की धड़कन की बीमारी की प्रॉब्लम हो सकती है। ये तो हुए लक्षण। आप heart की धड़कन को कैसे जांच सकते हैं? अभी जैसे कोरोना के समय में हर घर में एक पल्स ऑक्सीमीटर आ गया, तो वो एक तरीका है कि अब जैसे ही हमें लगे कि कुछ हमारी हार्ट बीट इरेगुलर हो रही है तो हम पल्स ऑक्सीमीटर से हार्ट बीट नाप सकते हैं। वो कुछ हमें उस बारे में बता सकता है। जो आजकल स्मार्ट वॉचेज़ मार्केट में अवेलेबल हैं और भी कई ऐप मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड हैं जो आपकी heart की धड़कन को काफ़ी हद तक एक्यूरेसी से बता देते हैं। और स्मार्ट वॉच ना सिर्फ आपकी धड़कन कितना पर मिनट चल रही है ये बताएगी, बल्कि वो ट्रेसिंग भी रिकॉर्ड कर सकती है जो आप अपने डॉक्टर को बाद में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसी तरह से कुछ मोबाइल पॉकेट ईसीजी नाम से मोबाइल ईसीजी के पैचेज़ हैं जो सिंपली आप चेस्ट पे चिपका दिए जाएं तो ऑनलाइन धड़कन तक मॉनिटर हो सकती है। तो ये सब चीज़ों की सलाह आपके आपके डॉक्टर देंगे। पर जो स्मार्ट वॉच हैं, मोबाइल ऐप हैं, ये हम घर पे यूज़ कर सकते हैं। अगर हम इसको हार्ट बीट एबनॉर्मल ना भी हो तो हमारा heart कितना चल रहा है और हम दिन में कितनी एक्टिविटी कर रहे हैं, कितने स्टेप्स चल रहे हैं, ये सब रिकॉर्ड हमारे सारे health ऐप्स में रहता है। तो उससे रिलेटेड हम ये कर सकते हैं।
डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए? अरिथमिया की प्रॉब्लम सस्पेक्ट करके, अगर आपको पैल्पिटेशन हो रहा है, चक्कर आ रहा है या बेहोशी आ रही है, या आपकी स्मार्ट वॉच या आपका ऐप कुछ इस तरह की एबनॉर्मलिटी बता रहा है जिसकी वजह से आपको लगता है कि ये एबनॉर्मल है, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इन सब चीज़ों से जो अकस्मात मृत्यु होती है, जिसको कार्डियक अरेस्ट कहते हैं हम, उनके लिए जो हाई रिस्क लोग हैं उनकी पहचान हो सकती है। पर्टिकुलरली जिनको पहले heart की प्रॉब्लम है, जिनको heart attack हो चुका है, जिनको स्टेंट डले हुए हैं, जिनका heart का पंपिंग फंक्शन कम है, ऐसे वो लोग हैं जो कार्डियक अरेस्ट के लिए ज़्यादा हाई रिस्क पे हैं, तो उनको ये हार्ट बीट मॉनिटरिंग ज़्यादा फ्रिक्वेंटली करनी चाहिए। पर सिर्फ वो नहीं, ज़्यादा कार्डियक अरेस्ट हम देखते हैं कि नॉर्मल पॉपुलेशन में होते हैं जिनको पहले कभी कोई heart की प्रॉब्लम होती ही नहीं है, तो ऐसे लोगों को भी अपनी हार्ट बीट को मॉनिटर करना चाहिए। heart धड़केगा तो लाइफ चलेगी। अपने heart का ध्यान रखिए। शुभकामनाएं।